तो यहाँ पे हमने ली है chana dal, जिसे मैंने दो घंटे के लिए भिगो लिया था। तो दाल को यहाँ पे हमने भिगो लिया है। अब इस दाल को आप मिक्सी में डालें और जिस पानी में भिगोया था उस पानी को बिल्कुल इस्तेमाल ना करें। सो आप इस दाल को मिक्सी में डाल दें और मिक्सी में डालने के बाद हम इस दाल को पीस लेंगे। तो आप इसे ढक के पीसें और पीसते वक्त थोड़ा थोड़ा करके पानी डालें। थोड़ा थोड़ा करके पानी डालने से ये पीसने में हेल्प होगी। तो अब आप देखेंगे ये अभी भी थोड़ी सी जो है दरदरी है, तो हम इसमें थोड़ा सा पानी और डालेंगे। एक साथ सारा पानी बिल्कुल ना डालें, थोड़ा थोड़ा करके डालते रहें। उससे आपका जो पेस्ट है वो बहुत ही स्मूथ बनेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरी जो दाल है पिस चुकी है और आप देखेंगे कितना स्मूथ इसे मैंने पीसा है पानी की हेल्प से। और अब हम इसे दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर देंगे। इसमें अब मैं डालूंगी सूजी। अब सूजी मैं यहाँ पे आधी कटोरी डाल रही हूँ और सूजी को जो है आप दाल में अच्छे से मिक्स कर लें। ये बहुत ही अच्छा टेक्सचर देगी, आपका dosa बहुत ही अच्छा बनेगा। तो थोड़ी सी सूजी यहाँ पे मैं और डाल रही हूँ और इसे भी आप यहाँ पे दोबारा मिक्स कर लें, अच्छे से मिक्स कर लें। और मिक्स करने के बाद जो है आप इसमें डाल दें थोड़ा सा नमक। नमक ज़्यादा ना डालें, स्वाद के अनुसार भी नहीं, बस थोड़ा सा नमक डाल दें। नमक को भी आप अच्छे से फेंट लें हमारे घोल में और फिर आप इसे ढक के 10-15 मिनट के लिए रख दें, उससे सूजी फूल जाएगी। सो, अब सूजी फूलने के बाद हमारा जो बैटर है वो थोड़ा सा थिक हो जाएगा। तो अब इसमें थोड़ा सा पानी डालें जितनी ज़रूरत लगे और इसे दोबारा अच्छे से आप फेंट लें। तो यहाँ पे इसे हमने अच्छे से फेंट लिया है और आप देखेंगे हमारे बैटर की कंसिस्टेंसी अभी थोड़ी सी गाढ़ी है। dosa बनाने के लिए पतली चाहिए। तो यहाँ पे मैंने घोल को थोड़ा सा पतला कर लिया है, बिल्कुल जैसे डोसे का घोल होता है पानी डाल के। अब यहाँ पे मैं आपको फर्स्ट स्टेप की जगह सेकंड स्टेप दिखाऊंगी। यहाँ पे आप देखेंगे मेरा dosa बन रहा है। जब आप तवे पे पहला dosa बनाएंगे तो वो बहुत ईजिली फैलेगा क्योंकि तवा बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होगा और हमें नॉर्मल मीडियम हीट चाहिए तवे की। तो ये तो हमारा पहले बन गया। अब दूसरे डोसे में आपको प्रॉब्लम आ सकती है। आपको क्या करना है, पहला dosa बनाने के बाद दूसरे डोसे के लिए तवे को दोबारा ठंडा करना है। सिम पे कर लें अपनी गैस और पानी के छींटे डाल के उसकी हीट को थोड़ा सा कम कर दें, मतलब थोड़ा सा ठंडा कर लें तवे को और पानी को अच्छे से यहाँ पे साफ़ कर लें। और फिर एकदम सिम पे आप अपना घोल डालें डोसे का। उससे क्या होगा, अगर आपका तवा गर्म होगा तो आपका जो dosa है वो अच्छे से नहीं फैलेगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत आसानी से ये फैल रहा है क्योंकि हमने तवे का टेम्परेचर दोबारा थोड़ा सा नीचे ला दिया था।
और अगर ऐसे आपका डोसे का बैटर ख़राब हो जाए तो चिंता नहीं करनी, ये बहुत ही ईज़िली दोबारा से सही हो जाता है। थोड़ा सा और घोल डालें जहाँ जहाँ पे ये टूटा है और ये ईज़िली फैल जाएगा। तो मैंने आपको इसी चीज़ को दिखाने के लिए सेकंड स्टेप बताया है। तो यहाँ पे बहुत ईज़िली हमारा dosa फैल चुका है। अब हम इसे तेल डाल लेंगे और हाई फ्लेम पे डोसे को पकाएंगे। जब घोल डालना है तो बिल्कुल सिम पे रखनी है गैस और तवे को ठंडा कर लेना है। तो आप देखेंगे नीचे से मेरा dosa पक चुका है और दूसरी तरफ से भी हम इसे सेक लेंगे। बिल्कुल जैसे south indian dosa बनता है दाल चावल का, बिल्कुल वैसा ही dosa बनेगा। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी और इसमें मेहनत भी बहुत कम लगती है। तो मेरा यहाँ पे dosa बनके रेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं। सो आपने मेरे बताए गए स्टेप्स का पूरा ध्यान रखना है, उससे आपका बैटर बहुत अच्छे से फैल जाएगा। तो आई होप आपको ये दाल का dosa अच्छा लगा होगा। नॉर्मल dosa बनाने में बहुत मेहनत लगती है, ये आप फटाफट क्विक एज अ ब्रेकफास्ट बना सकते हैं, बहुत ही ईजीली बन जाता है पंद्रह से बीस मिनट में। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अब मैं आपसे मिलूंगी मेरी नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thanks for watching.